अस्सलाम वालेकुम, welcome to another vlog. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और खुश होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश और तंदुरुस्ती रखे जी, आमीन। अच्छा, तो आज का जो मेरा व्लॉग है वो स्टार्ट हो रहा है कुछ क्लिप से जो मैंने एक दिन पहले लिए थे, मतलब ये दिन Airport जाने से पहले का दिन है। तो मम्मा सुबह सुबह चली गई थी जी मार्केट और वहाँ से लेके आई हम सब के लिए आइसक्रीम। तो यहाँ सुबह सुबह हम आइसक्रीम खा रहे हैं और बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है ग्रीस में, तो हर रोज़ ही ना आइसक्रीम खाने का दिल करता है। वैसे मैं तो बहुत कम खाती हूँ आइसक्रीम, मुझे इतना ज़्यादा मीठा नहीं पसंद, पर मेरे भाई बहन को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो चॉकलेट वाली आइसक्रीम तो उनकी फेवरेट है, तो मम्मा चॉकलेट वाली आइसक्रीम इनके लिए लेकर आई। तो हमने ब्रेकफास्ट कर लिया हुआ था, तो इसलिए ब्रेकफास्ट के बाद हमने आइसक्रीम खाई। अच्छा, तो मामा ना ये भी मार्केट से लेके आई थी, तो मैंने कहा ये भी आपके साथ ना शेयर कर दूँ। इसे ना आप यूज़ करते हैं जब आपने किसी सूट केस को काफ़ी टाइम के लिए बंद करना होना, तो ये उसके अंदर ऐड कर देना, मतलब उसके अंदर कहीं साइड पे रख दें किसी पॉकेट में, तो ये स्मेल नहीं होने देता सूटकेस के अंदर। तो आप भी यूज़ किया करें, बहुत अच्छे रहते हैं। जब कोई सर्दियों के कपड़े हम रख रहे हो ना सूटकेस के अंदर बंद करके, तो इसे यूज़ करते हैं, तो ये स्मेल नहीं होने देता सूटकेस में भी और जो कपड़े रखे होते हैं उसमें भी। और यहाँ पे हम अपने बर्ड्स के साथ थोड़ा सा खेल रहे थे, उन्हें भी बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी, तो इसलिए हमने उनको ना ऊपर से उतार के, हमने ना इन्हें ऊपर रखा हुआ एक शेल्फ़ बनाई हुई है वहाँ पे, तो उसके ऊपर से उतार के हम नीचे उन्हें नहला रहे थे थोड़ा सा, तो बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे। अच्छा, तो किसी ने ना मुझे कमेंट सेक्शन में पूछा हुआ था कि आप पूरी फैमिली जा रहे हैं पाकिस्तान, तो जी नहीं, हम पूरी फैमिली नहीं जा रहे पाकिस्तान, सिर्फ पापा जा रहे हैं। और काफ़ी टाइम बाद ऐसा हो रहा है कि हम सब नहीं जा रहे पाकिस्तान, कोई एक जा रहा है। तो ये जब होता है ना ऐसा, तो कोई वजह होती है, तो इसलिए होता है। वैसे तो हम सब मिलकर जाते हैं पाकिस्तान, क्योंकि फैमिली के साथ ट्रैवल करने का और फैमिली के साथ ही पाकिस्तान जाने का मज़ा आता है। तो जी यहाँ पे जी ये है क्लिप रात का, और रात को जी हम रेडी कर रहे थे पापा के लिए कलर, हेयर कलर जो होता है वो। हम सब के साथ तो ऐसे ही होता है, मैं नहीं जानती कि अगर आपके साथ भी ऐसा होता है कि नहीं, कि जब सब काम ख़त्म हो जाए ना तो फिर तब दिल करता है कि बंदा खुद के लिए कुछ करे और ख़ुद रेडी हो। और ये भी हमेशा ही होता है हमारे साथ कि हम लास्ट नाइट ना अपनी फ़ाइनल जो होती है ना पैकिंग वो करते हैं। तो यहाँ पे जी एक जो लास्ट वाला हमारा बैग रह गया था ना वो क्लोज़ हो रहा है। और इसके बाद जी हमने जो अपना हैंड कैरी था, पापा का हैंड कैरी, वो भी हमने रेडी करना था। उसके अंदर बस कपड़े थे और उसके अंदर हमने ऐसी कोई चीज़ नहीं थी रखी। अच्छा, तो यहाँ पे हमारी पैकिंग हो गई थी रेडी, और जो सूटकेस थे वो हमारे रेडी थे सुबह जाने के लिए। और बस ये है जी सुबह का टाइम, और यहाँ पे जी अपना हम बैग रेडी कर रहे हैं जिसमें हमने अपनी कुछ चीज़ें रखनी थी। तो रात को हमने कपड़े तो अपने रेडी कर लिए थे, पर ये हमें याद ही नहीं रहा और काफ़ी ज़्यादा लेट हो गए थे हम रात को पैकिंग करते करते, तो इसलिए ना अपना बैग मैंने रेडी नहीं था किया। वैसे इतना कुछ तो रखना नहीं था, बस हमने अपना पासपोर्ट रखना था, बस कार्ड रखना था और और कुछ चीज़ें थी और साथ हमने वाटर भी रख लिया था अपने लिए। तो यहाँ पे जी हमारा बैग हो गया था रेडी और अब हम जा रहे हैं जी Airport पे। और आज ना इस दफ़ा मतलब हमने ना डिसाइड किया था कि हम बस से जाएंगे और बस से मैंने कभी सफ़र नहीं किया, मुझे तो नहीं याद कि मैंने लास्ट टाइम कब मैं बस से गई थी Airport. तो हम तीन साल पहले जब पाकिस्तान गए थे तब तो हम Airport हम मेट्रो से गए थे, तो इसलिए। और मेट्रो से ना मेरे ख्याल से फोर्टी या फोर्टी फाइव मिनट्स लगते होंगे। ये काफ़ी ज़्यादा लंबा सफ़र है क्योंकि हम Airport से काफ़ी दूर रहते हैं। तो इस दफ़ा मैंने पापा को कहा था कि हम चलते हैं जी बस से, क्योंकि बस का भी सफ़र मैंने करना था। तो इस दफ़ा हमने बस का डिसाइड किया था कि बस से Airport जाएंगे। और जी Airport के ऊपर ना जी मामा, मैं और मेरी बहन जा रही है। हमारे जो दो भाई थे वो सो रहे थे, बस उठे थे पापा को बाय बाय बोलने के लिए, तो उसके बाद वो सो गए थे, उनको साथ नहीं थे लेकर जा रहे, काफ़ी लंबा सफ़र था तो इसलिए सिर्फ हम तीनों ही हैं साथ पापा के। अच्छा, तो जिस बस के ऊपर अभी हम बैठे हुए हैं ना, ये हमने अपने घर के पास ही ले ली थी। ये बस ना हमें लेकर जाएगी जी वहाँ जहाँ पे Airport की बस स्टॉप हुई होती है, हम वहाँ से Airport की बस ले सकते हैं। वैसे आपको Airport की बस कहीं से नहीं मिलेगी। और उन्होंने ना एक एरिया बनाया हुआ, एक जगह बनाई हुई है जहाँ पे Airport की बस और जो दूसरी बस होती है ना, ए, जो दूसरी सिटी में जाती हैं, वहाँ पे स्टॉप हुई होती हैं। तो अभी हम वहीं जा रहे हैं जी। अच्छा, तो यहाँ पे हम पहुँच गए बस स्टॉप के ऊपर और यहाँ से हम करेंगे जी चेंज अपनी बस को। तो यहाँ पे जो Airport की बस होती है ना वो थर्टी मिनट्स के लिए रुकती है, मतलब यहाँ वेट पे रुकी होती है कि अगर कोई और आना चाहे अंदर तो आ जाए। तो यहाँ पे अभी फिफ्टीन मिनट्स रहते थे, हमने ड्राइवर से पूछा। तो यहाँ पे जो हमने Airport जाने के लिए टिकट्स लेनी थी वो ली और साथ ही हम पापा कह रहे थे कि देखिए अभी से हम आपको मिस करने लग गए हैं। तो अभी ना हम Airport के ऊपर पहुँचे थे और ना ही पापा पाकिस्तान। तो पापा को कह रहे थे देखिए अभी से हम आपको मिस करने लग गए हैं। अच्छा जी, तो यहाँ पे काफ़ी सारे लोग थे और इतने सारे लोग देखकर ना मुझे पाकिस्तान की याद आने लग गई कि पाकिस्तान में जब मैं यहाँ पे जब भी देखती हूँ ना ज़्यादा से लोग इकट्ठे हुए हैं तो मुझे पाकिस्तान की याद आती है, पाकिस्तान के जो बाज़ार होते हैं उनकी याद आती है इतने सारे लोग देखकर। अच्छा, तो यहाँ पे स्टार्ट हो गई है जी बस और देखते देखते काफ़ी ज़्यादा लोग हो गए थे बस में और इतना सारा सामान आगे इकट्ठा हो गया था ना हमारे कि, और जो सीट जिस पे हम बैठे हुए थे ना वो बहुत अच्छी सीट थी और यहाँ से इतनी अच्छी अच्छी आपके लिए मैंने वीडियोस बनाई थी ना और मुझे तो बड़ा मज़ा आया था इस सीट पे बैठ के। और जब भी हम बस में बस का सफ़र करते हैं ना तो बेशक दूर जाना हो या पास जाना हो तो ये सीट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आती है, तो इस जगह पे मैं हमेशा बैठती हूँ। हमारे साथ पापा बैठ गए थे और हमारे पीछे वाली सीट पे मामा और हमारी बहन बैठ गई थी और पूरे रास्ते हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आया। लेकिन ये जो कोरोना है ना इसकी वजह से ना फेस के ऊपर से हम मास्क नहीं थे उतार सकते, तो पूरे रास्ते हमने मास्क नहीं उतारा अपने फेस के ऊपर से, तो हमें काफ़ी गर्मी भी लग रही थी। लेकिन एसी लगा हुआ था बस में, लेकिन एक उलझन भी होती है ना, तो हमें तो काफ़ी ज़्यादा उलझन होती है मास्क लगा कर मुँह पर रखना।
और जी यहाँ पे हमारा सफ़र होता है आधा और अभी आधा बाकी है। और ये पापा ने हमें बताया था क्योंकि पापा इस तरफ का सफ़र कर चुके हैं, तो हमें बता रहे थे कि इतने टाइम में हम Airport पे होंगे और बस इतना सा दूर रह गया Airport. और सारे रास्ते ना हम पापा के साथ बातें करते रहे और हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था। और पापा को हमने कहा कि सूट के जो आप इतने भारी भारी लेकर जा रहे हो ना, इन बेचारों ने हाल ही आना है पाकिस्तान से। और हमें कह रहे थे नहीं मैं इतनी ज़्यादा चीज़ें लेकर आऊँगा आपके लिए देखना। तो मैं वो कह रही थी फिर भी इन्होंने इतना नहीं भरा होना जितना हम इन्हें भर कर भेज रहे हैं। और हमने ना सोचा था कि पापा को लिस्ट बनाकर भेजेंगे कि क्या क्या वहाँ से आपने लेकर आना है, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ क्योंकि टाइम ही नहीं मिला। तो इसलिए पापा को मैं कह रही थी कि आपको ना मैं लिस्ट बनाकर भेजती रहूँगी, तो आप लिस्ट चेक करते रहना कि आपने क्या क्या लेकर आना है हमारे लिए। ऐसी छोटी छोटी बातें हम ना पापा के साथ कर रहे थे क्योंकि पापा भी उदास लग रहे थे, तो मैं कोशिश कर रही थी कि वो सैड ना हो और खुशी खुशी जाएं पाकिस्तान और इंजॉय करें जाकर वहाँ। अच्छा, तो यहाँ पे हम पहुँच गए थे Airport के पास क्योंकि हमें दूर दूर से ना प्लेन दिखाई देने शुरू हो गए थे और हमें इतनी देख के उन्हें खुशी हो रही थी ना। और कुछ तो हमने फ्लाई करते हुए देखे और कुछ स्टार्ट होते हुए नीचे से। तो यहाँ पे जो हम बस पहुँचने वाले Airport के ऊपर। अच्छा, तो यहाँ पे हम पहुँच गए Airport पे और Airport पे उतरते साथ जो हमारा पहला काम होता है ना वो ये होता है कि हम ना इन्फॉर्मेशन लें कि अगर हम टाइम पे पहुँच गए हैं या नहीं, और अगर हम लेट हो गए तो फिर हमें गाइड कर दें कि हम किस साइड पे जाएं। और यहाँ पे जो हम वेट करते पापा का क्योंकि पापा गए हुए हैं जी इन्फॉर्मेशन लेने के लिए, तो हमें वो यहाँ स्टॉप कर गए थे और कह के गए थे कि यहाँ आसमान के पास खड़ी हो। तो हम यहाँ खड़े हो गए थे और पापा इन्फॉर्मेशन लेने के लिए गए थे कि उनका बोर्ड नंबर किस तरफ है। और जी मैं आपको ये बता दूं कि पापा जा रहे हैं कतर एयरलाइन से और इस दफ़ा कतर का हमने डिसाइड किया था कि पापा कतर की टिकट लेकर जाएं। पर वैसे जब हम गए थे ना तीन साल पहले तो हमने गल्फ़ की टिकट ली थी और मैं इस दफ़ा पापा को कह रही थी कि आप देखना कि कौन सी बेस्ट है, कतर अच्छी रही है या गल्फ़ जिससे हम तीन साल पहले गए थे। अच्छा, तो यहाँ पे हम जा रहे हैं लाइन में जिस साइड पे पापा का बोर्ड नंबर है और यहाँ पे पापा जल्दी जल्दी चल रहे थे क्योंकि उन्हें लगा था कि वो लास्ट है, लेकिन नहीं, आगे अभी ना फाइव मेरे ख्याल से फाइव फैमिलीज़ थी, फैमिलीज़ भी काफ़ी ज़्यादा जा रही थी पाकिस्तान <laughs> तो फाइव फैमिलीज़ भी थी आगे।
और जी यहाँ पे पापा ने ले ली है टिकट और यहाँ पे पापा बिल्कुल रेडी हैं अंदर जाने के लिए। और यहाँ पे हम लास्ट गुड बाय कह रहे थे और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ना हम इमोशनल हुए हुए थे। और यहाँ पे पापा को मैंने कहा कि पानी पी लें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे सामान का भी उन्होंने वेट करवाना था अभी। तो अल्हम्दुलिल्लाह से ना उन्होंने कोई भी सूटकेस खुलवाया नहीं और ना ही कोई सामान निकालने की ज़रूरत पड़ी। और वैसे भी हमने ना टू सूटकेस बनाए हुए थे जो ट्वेंटी ट्वेंटी के थे, मतलब ट्वेंटी किलो का एक और दूसरा ट्वेंटी किलो का। और हैंड कैरी जो था ना जी वो था सेवन किलो, तो हमने घर से कर लिया हुआ था, तो हमें पता था वो सूटकेस बिल्कुल भी नहीं कोई भी खुलवाएंगे। और जी यहाँ पे हमें वेट करना पड़ा थोड़ी देर, क्योंकि अगर हैंड कैरी में से उन्होंने कोई चीज़ निकालनी होती तो फिर वो यहाँ वापस हमें यहाँ पर दे जाते पापा। अच्छा, तो अल्हम्दुलिल्लाह से कोई भी मसला नहीं आया और सब कुछ ठीक रहा। और यहाँ पे जहाँ तक हम पापा को देख रहे थे ना, मतलब काफ़ी लंबी लाइन थी और जब तक वो अंदर नहीं गए तब तक हम उन्हें बाय बाय बोले जा रहे थे और काफ़ी ज़्यादा सैड हुए हुए थे हम सब। अच्छा, तो यहाँ पे हम जा रहे हैं घर वापस और देखें यहाँ पे मैं अकेली बैठी हुई हूँ और मैं यहीं से पापा को इतना ज़्यादा मिस करने लगी थी ना। और जी यहीं तक था मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा और अगर आपको पसंद आया तो लाइक और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।